Uh, so good morning everyone. I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So in today's The Hindu analysis topics we are going to discuss are uh, WTO की जो आपकी मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस 12 होनी है, इस मंथ के एंड में होनी है, तो इस पर भी अभी स्पेकुलेशन आएंगे, काफ़ी सारे आर्टिकल्स आएंगे। एक बार जब मीटिंग हो जाएगी तो उसके बाद कई सारे जो पॉइंट्स हैं वो सामने आएंगे that we are going to discuss, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। सो uh, ये अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, कुछ पॉइंट्स हैं, तो ये इशू अभी कंटिन्यूस चलता रहेगा, हर दो तीन चार दिन के अंदर इस पर आर्टिकल होगा जब तक मीटिंग नहीं होती है, और एक बार मीटिंग होगी उसके बाद फिर आर्टिकल आते रहेंगे। तो ये आप अलग से इकोनॉमी सेक्शन के अंदर इशू बना सकते हो, तीन चार पेज, दो तीन पेज छोड़ सकते हो। जब भी कुछ नया आता है तो आप ऐड ऑन करते जाते हो, इससे आपका कंप्लीट जो पिक्चर है वो रहेगा जब टॉपिक एक बार हो जाएगा, मतलब जब एक बार मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस आपकी हो जाएगी। माराकाश एग्रीमेंट के बारे में है, फिर एक आपका जीका वायरस है उसके बारे में भी we will try to understand, ये प्रीलिम्स का टॉपिक आपका बन जाता है। फिर आपका मेंस का जो क्वेश्चन है that also I will give you, need for a climate law, इसी पर बेस्ड आपका जो है पंचमित्र सॉल्यूशन और क्लाइमेट लॉ दोनों को लिंक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। मेंस का भी क्वेश्चन आपका इसी पर बेस्ड है। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. अगर आप ias एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, Unacademy से नहीं जुड़े हैं तो आप जरूर से जुड़ें। Use this code that is SPLIVE। Optional के लिए ग्यारह तारीख से I am launching an optional agriculture, तो आप उसका हिस्सा बन सक बन सकते हैं। इसके अलावा दूसरे जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी लाइव क्लासेस कर सकते हैं टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, what do you need to crack UPSC CSE exam exam. तो जैसे गाइडेंस टॉप एजुकेटर से आपको चाहिए तो वो आपको मिल रहा है, स्ट्रक्चर्ड जीएस और ऑप्शनल कोर्स है इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। टेस्ट सीरीज़ है तो हंड्रेड प्लस यूनिक टेस्ट सीरीज़ भी है, हाई क्वालिटी रीडिंग मटेरियल वो भी आपको अवेलेबल है, twenty twenty plus high quality notebooks, doubt clearing, answer writing वो भी आपका Unacademy के अंदर है। Comprehensive coverage of current affairs, so articulate magazine magazine है और current affairs simplified course भी हैं आपके पास। तो ये सारे ऑफर्स हैं, you can use this code SPLIV और आप Unacademy से जुड़ सकते हैं। अभी Unacademy का कॉम्बैट का हिस्सा आप सात नवंबर को ज़रूर से बने, ग्यारह बजे है। तो इस बार की जो थीम है वो है geography science and tech, geography science और टेक, ये आपकी थीम्स हैं। तो इसी पर बेस्ड आपके क्वेश्चंस होंगे। अगर आप टॉप रैंक लेकर आते हैं तो इसमें आपके पास मौका रहेगा स्कॉलरशिप जीतने का। तो ये फ्री है, use this code that is SPLIV और आप इसका हिस्सा बन सकते हैं। आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगा। अगर आप ज्वाइन करते हैं Unacademy को तो इस पर सबसे ग्रेट बेनिफिट है कि जितने भी एजुकेटर्स के जितने भी कोर्स आएंगे उन सबको आप एक्सेस कर सकते हैं। बाईस और तेईस की तैयारी कर रहे हैं या फिर मेन्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो भी आपका है। शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है, this is related with the stubble burning. Stubble burning एक बहुत बड़ा इशू है। स्टबल शब्द का मतलब होता है जैसे क्रॉस, जो क्रॉप रेसिड्यू है क्रॉप रेसिड्यू, तो क्रॉप रेसिड्यू को we call it as stubble. तो ये जो स्टबल है, इस स्टबल बर्निंग की वजह से बहुत सारे जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो आपके रिलीज होते हैं। पर्टिकुलेट मैटर 2.5 रहता है, जिससे कि आपकी जो हेल्थ है, हेल्थ जो है काफ़ी अफेक्ट होती है, जो लंग की हेल्थ हेल्थ है दैट इज़ ऑल्सो अफेक्टेड। और कई सारी जो गैसेस हैं वो रिलीज़ होती हैं, उसकी वजह से भी जो हेल्थ है दैट इज़ ऑल्सो अफेक्टेड। तो यहाँ पे ये एक अभी सर्वे हुआ है, मतलब एक स्टडी है, stubble burning impacts lung health. तो यहाँ पे ख़ास तौर से जो आपको ध्यान में रखना है कि particularly harmful to women in rural Punjab, तो ये पॉइंट आप हाईलाइट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल ये स्टडी आप कोट कर सकते हो कि जो भी पॉल्यूशन है, पॉल्यूशन का इम्पैक्ट जब आप दिखाने की कोशिश कर रहे हो तो वुमेन पर भी इसका इम्पैक्ट पड़ता है। जैसे वुमेन एक टॉपिक है जीएस पेपर वन के अंदर, वहाँ पे आप एग्जाम्पल के रूप में मेंशन कर सकते हो। तो जनरली पर्टिकुलेट मैटर के बारे में तो सभी को पता था काफ़ी समय से, पर्टिकुलेट मैटर है जैसे एक स्मॉल साइज़ के जो ये पार्टिकल्स होते हैं वो अगर हमारे शरीर के अंदर चले जाए तो उससे काफ़ी ज़्यादा जो लंग है उसकी हेल्थ को इम्पैक्ट आपका पड़ता है। लेकिन पुअर जो हेल्थ है उस पुअर जो एयर है उसका भी जो इम्पैक्ट है वो लंग हेल्थ पर आपका पड़ता है। तो बस ये दो तीन लाइन आपके माइंड के अंदर होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, this is related with the जो आपकी मिनिस्ट्रीरियल कॉन्फ्रेंस ट्वेल्व होनी है। मिनिस्ट्रीरियल जो है, मिनिस्ट्रीरियल जो मीटिंग होनी है ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है। सो मिनिस्ट्रीरियल कॉन्फ्रेंस एम सी ट्वेल्व की मीटिंग इस महीने के एंड में होनी है। तो इस पर आर्टिकल्स आपके कंटिन्यूस आते रहेंगे। अभी कुछ डायमेंशंस हैं वो हम लोग डिस्कस कर, कर लेंगे। और ये ध्यान में रखना है कि इकोनॉमी का ये इशू है, ये चलेगा, और साथ में इस बार के मेंस में भी प्रश्न आपका इसमें ज़रूर से रहेगा। अलग अलग डायमेंशंस पर प्रश्न जो है वो आपका रह सकता है। लेकिन मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस टू, तो ये इकोनॉमी सेक्शन का वहाँ पे प्रश्न आपका जीएस पेपर थ्री के अंदर रहेगा। और ये जो इकोनॉमी सेक्शन है उसमें आप इस इशू को लिख सकते हैं जब भी, क्योंकि जब तक अभी नहीं होता है एम सी वन टू तब तक कुछ ना कुछ आर्टिकल आता रहेगा। उसके बाद जब एक बार हो जाएगा तब भी आर्टिकल आएगा। तो बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन पर नहीं जाना है कि ऐसा हो सकता है वैसा हो सकता है, लेकिन जैसे आज के आज का जो आर्टिकल है उसमें कई डायमेंशंस कवर्ड है, उसको देखते हैं। तो इस charting a trade route for after the M C one two. तो देखो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, देखो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का कार्य क्या है। सिंपल सी बात है कि जो जो भी देश हैं, जैसे आपके यूनाइटेड नेशन के मेंबर्स होते हैं, इसी तरीके से वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के कई देश मेंबर्स हैं। जो देश हैं वो देश आपके आपस में जो ट्रेड करते हैं वो ट्रेड आपका रूल बेस्ड होना चाहिए। तो रूल बेस्ड होना चाहिए, और ये जो रूल्स हैं बनाने का काम किसका है, वो डब्ल्यू टी ओ का है। और अगर जो रूल्स में चेंजेस करने हैं तो भी किसके द्वारा किए जाएंगे, डब्ल्यूटीओ के द्वारा कर, कर, किए जाएंगे। टैरिफ बैरियर कितना रखना है, नॉन टैरिफ बैरियर कितने रखने हैं, मतलब टैक्स इंपोज कितना करना, कोटा सिस्टम अगर ऐसा कोई कंट्री लगाता है तो उस पर कैसे रिस्ट्रिक्शंस हैं, और कई सारे जो ट्रेड के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं वो सारे के सारे जो डिसीजंस हैं that is by the World Trade Organization. अब इसके रेलिवेंसी पर भी कई प्रश्न उठने लगते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि यहाँ पे भी क्या है, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ का पूरे तरीके से कंट्रोल है, तो वो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चीज़ें जो रूल्स हैं उनको बदलने की कोशिश करते हैं, और डेवलपिंग कंट्रीज़ इस चीज़ को काफ़ी हद तक अपोज भी करते हैं। बहुत सारी जैसे दोहा टॉक्स हैं, एग्रीकल्चर कंटेक्स्ट में देखा जाए तो वहाँ भी डेवलप्ड देश अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ अपने वॉइस को रेस करते हैं, तो ये आपका चलता रहता है। तो अब क्योंकि डब्ल्यूटीओ के कई बार रेलिवेंसी पर भी प्रश्न उठ जाता है, ये जो रेलिवेंसी इसकी रिड्यूस होती है तो अलग अलग जो देश हैं वो बायलैटरल रिलेशन या बायलैटरल ट्रेड की तरफ या फिर मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशन हैं जो मल्टीलेटरल जो कई ऑर्गेनाइजेशन है उसका हिस्सा बन के अपना व्यापार करना चाहते हैं, खुद का रूल्स रेगुलेशन बना के ऐसा कर, करना चाहते हैं because of reduction in the relevancy of of WTO. तो अभी जैसे मीटिंग होगी जिनीवा स्विट्ज़रलैंड के अंदर ये आपकी मीटिंग होगी, तो कई सारी चर्चा होगी, क्योंकि देखो पेंडेमिक से पहले आ, और अब थोड़ा सिचुएशन ठीक हो रही, जैसे जो ग्लोबल ट्रेड वॉल्यूम है ये आपका बाय ऑलमोस्ट 11% 2021 में एक्सपेंड करेगा, 2022 में नियरली 5% से आपका एक्सपेंड करेगा, और प्री कोविड जो ट्रेंड है उसका अगर देखा जाए तो अब उससे भी आगे एक्सपेंशन आपका शुरू होगा। अलग अलग मीन्स मैकेनिज्म होंगे ट्रेड करने के, जैसे ई कॉमर्स एक बड़ा एरिया आपका बन जाता है, ट्रेड वॉल्यूम कंटिन्यूस बेसिस पर बढ़ता जाएगा। अब जब ट्रेड वॉल्यूम बढ़ेगा तो उसको उसको किस तरीके से रूल बेस्ड करना है। रूल बेस्ड का मतलब है एज पर द नॉर्म्स, ऐसा नहीं हो कि नए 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 एरिनास व्यापार करने के आपके सामने आ रहे हैं और डब्ल्यूटीओ के डब्ल्यूटीओ उससे रिलेटेड अपना जो नॉर्म्स हैं उसको चेंज नहीं कर रहा है। ई कॉमर्स इसमें एक बड़ा एग्जाम्पल आपके लिए बन जाता है। तो यहाँ पे कई सारे जो मेंबर कंट्रीज़ हैं वो इस पर डिस्कस करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि जो ये मोमेंटम है ट्रेड का, ग्रो ट्रेड ग्रोथ का, वो आपका कंटिन्यूसली बना रहे, इस पर भी फोकस आपका रहेगा। M C twelve need to consider how these good times for trade the economically weaker countries can secure share in the growth. अब ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका बनता है कि खास तौर से जो जैसे माराकेश एग्रीमेंट, इसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पे इस एग्रीमेंट के माध्यम से जो डब्ल्यूटीओ का इस्टेब्लिशमेंट हुआ था और इसमें भी फोकस इस चीज़ पर किया गया था कि जो भी जो भी ग्रोथ या ट्रेड या जो डेवलपमेंट आपका कंटिन्यूस बेसिस पर हो रहा है, जो ग्रोथ हो रहा है, जो आपका डेवलपमेंट हो रहा है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो रहा है, जो व्यापार हो रहा है, जो ट्रेड आपका कंटिन्यूस बेसिस पे हो रहा है, तो ग्रोथ डेवलपमेंट जो भी ये ट्रेड हो रहा है, इसका जो बेनिफिट है वो इकोनॉमिकली जो वीकर कंट्रीज़ हैं उन तक भी वो रीच करे। तो इस पर भी सोचा जाए, क्योंकि ये जो गुड टाइम फॉर ट्रेड है, मतलब ट्रेड वॉल्यूम कंटिन्यूस बेसिस पर आपका एक्सपेंड हो रहा है टेन परसेंट, फाइव परसेंट, इस तरीके से आपका जो एक्सपेंड हो रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर जैसे इलेवन परसेंट एक्सपेंशन होगा, फिर फाइव परसेंट एक्सपेंशन होगा, तो ओवरऑल जो एक्सपेंशन हो रहा है, इस एक्सपेंशन का जो बेनिफिट है वो इकोनॉमिकली वीकर कंट्री तक रीच करे, ये इंश्योर करना जरूरी है। माराकेश एग्रीमेंट की बात किया जाए तो यहाँ पे it is related with the establishment of W T O. तो ये एग्रीमेंट आपका साइन किया गया था माराकेश मोरक्को में जो लोकेटेड है, जिसमें वन ट्वेंटी थ्री नेशन ने इस डेट को फिफ्टींथ अप्रैल नाइनटीन नाइंटी फोर को ये साइन किया था। और जो बातचीत चल रही थी आठ साल से उरुग्वे राउंड की जो टॉक चल रही थी डब्ल्यूटीओ की स्टैब्लिशमेंट के लिए, तो उसका जो फाइनलाइजेशन है वो आपका इस माराकेश एग्रीमेंट के माध्यम से हुआ, जिसमें जैसे इस टॉक के अंदर बहुत सारे डिफरेंट सेट ऑफ एग्रीमेंट्स है, मान लो ए बी सी डी बहुत सारे ऐसे एग्रीमेंट्स हुए। तो माराकेश एग्रीमेंट में क्या किया गया, इसको कंबाइन कर दिया गया सारे। तो इसमें ऐसा नहीं था कि सारे एग्रीमेंट्स का आप हिस्सा अलग अलग हों, आप एक एग्रीमेंट का हिस्सा जब बनते हैं माराकेश का तो सारे एग्रीमेंट्स अपने आप लागू हो जाते हैं। तो ये ऑफिशियली आपका डब्ल्यूटीओ फर्स्ट जनवरी नाइनटीन नाइंटी फाइव में आया। और कई सारे जो एग्रीमेंट हैं जो डेवलप किए गए थे, जैसे मैंने अभी आपसे डिस्कस किया GATT general agreement on tariff and trade, तो चाहे वो सर्विस से रिलेटेड हो, सैनिटरी फाइनोसैनिटरी मेजर्स हैं। सैनिटरी फाइनोसैनिटरी का मतलब होता है सर्टेन स्टैंडर्ड सेट करना। जैसे अगर किसी प्रोडक्ट को अगर आप इंपोर्ट करते हो या किसी प्रोडक्ट को ट्रेड करते हो, तो जो देश उस प्रोडक्ट को लेगा वो certain set of standard standards रख सकता है कि हम तभी इस ट्रेड तभी इस प्रोडक्ट को लेंगे जब ये ये क्वालिटीज़ के अंदर होंगी। खासतौर से एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स होते हैं उस पर सैनिटरी फाइनोसैनिटरी मेजर्स आपके काफ़ी रहते हैं। उसके बाद जो आईपीआर है, trade related aspect of intellectual property, trade barriers to trade, तो ये डिफरेंट सेट्स ऑफ एग्रीमेंट है विद इन गैट, ठीक है, general agreement on tariff and trade, तो ये सेपरेट सेट ऑफ एग्रीमेंट तो है, बट इनको एक साथ माराकेश एग्रीमेंट के अंदर इंक्लूड आपका किया गया है। तो वी कैन से कि combine as a indivisible whole, इसका मतलब सिंपल सा ये है कि कोई भी सेपरेट एग्रीमेंट को साइन नहीं करेगा, अगर माराकेश एग्रीमेंट का वो पार्ट बनता है तो सारे एग्रीमेंट का वो हिस्सा बन आ, जाता है। अब देखो कुछ जो अभी इशू बहुत बड़े जो अराइज हो रहे हैं that is related with the vaccination, तो ये सब पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। देखो वैक्सीन क्या है, वैक्सीन खास तौर से कोरोना वायरस से रिलेटेड है, सार्स सी ओ वी टू। तो ये जो सार्स सी ओ वी टू की वैक्सीन है सार्स सी ओ वी टू की जो वैक्सीन है, ये वैक्सीन बनाने के लिए लार्ज अमाउंट में बनाने के लिए एक तो जितना भी फॉर्मुलेशन है वो डेवलप्ड कंट्रीज़ के पास है, और जैसे इंडिया भी है, इंडिया भी डेवलप कर रहा है और कंट्रीज़ भी डेवलप करना चाहती हैं, बट उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, उनके पास और जो चीज़ें चाहिए वो नहीं है, और और जो अलग अलग बड़ी बड़ी कंपनीज उन्होंने अपना पेटेंट करा लिया है, पेटेंट कराने की वजह से उसको यूज़ नहीं आ, कर पाएंगे, दूसरे जो कंपनीज अगर प्रोड्यूस भी करना चाहे तो नहीं कर सकते हैं। तो बार बार डिमांड खासतौर से इंडिया और साउथ अफ्रीका ने इस प्रपोजल को रखा भी है, इंडिया और साउथ अफ्रीका ने, कि देखो ये जो डब्ल्यूटीओ के विद इन जो आईपीआर नॉर्म्स है इसका वेवर करने की ज़रूरत है, और अगर वेवर करेंगे तो ज़्यादा प्रोडक्शन होगा वैक्सीन का, वैक्सीन का ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, तो ऐसी कंट्रीज़ जहाँ पे वैक्सीनेशन सही नहीं हुआ है वहाँ भी वैक्सीनेशन कराया जा सकता है, क्योंकि अगर ये वायरस कहीं एक जगह भी प्रेजेंट होगा तो दूसरी जगह भी बहुत आसानी से ट्रांसमिट हो सकता है, उसका म्यूटेशन हो सकता है, बदल सकता है वो अपने आप को, और वो उसका ट्रांसमिशन देखने को मिल सकता है। तो ये जो डेवलपमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। तो ये जो एम सी वन टू है, एम सी वन टू में इस बारे पर भी बातचीत हो सकती है कि जो भी आईपीआर के नॉर्म्स हैं उनको थोड़ा फ्लेक्सिबल किया जाए, और इस पर इंडिया और साउथ अफ्रीका ने भी काफ़ी हद तक अपना जो व्यू पॉइंट है वो प्रपोजल भी सामने रखा। बहुत सारी लगभग टू थर्ड जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने एग्री भी किया है, पर बड़ी बड़ी जो कुछ कंपनीज़ हैं वो लॉबी लगातार कर रही, लॉबिंग कर रही हैं कि नहीं है, क्योंकि उनको थोड़ा फाइनेंशियल उसका लॉस होगा। फिर दूसरा जो एरिया है वो है सस्टेनेबल फिशरीज़ की तरफ है। तो सस्टेनेबल फिशिंग की एक बहुत बड़ा एक डिमांड हो जाता है। सस्टेनेबल फिशिंग का मतलब है जैसे एक तो जो फिशिंग है उसका एक सर्टेन टाइम पीरियड होता है, जब आप फिशिंग करते हैं तो उसका एक सर्टेन अमाउंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जैसे मानो आपने क्या किया, जब फिशिंग की जा रही है तो उसमें बड़े बड़े ट्रॉलर्स का इस्तेमाल किया गया और उसमें जनरेशन ऑफ जो फिशेस है, छोटी छोटी फिशेस हैं, उनको भी आपने पकड़ लिया। अब क्या होगा कि सारी फिशेस पकड़ ली तो क्या है कि उनका जो रिप्रोडक्शन साइकिल है वो काफ़ी अफेक्ट होगा। तो यहाँ पे जो एक ऐसे फिशरमैन को सपोर्ट ऑफर किया जाता है और उस सपोर्ट की वजह से अनसस्टेनेबल जो फिशिंग की जाती है उसको भी कई जो डेवलप्ड देश हैं वो अपोज करते हैं। उनका मानना है कि इस प्रकार की फिशिंग से एक तो ओशन की जो मैरीटाइम इकोसिस्टम है वो भी या तो इम्पैक्ट होगा होगा ही, और साथ में जो भी है उनका भी काफ़ी कॉम्पिटिटिव डिसएडवांटेज भी होगा कि इस प्रकार की सब्सिडीज़ अगर फिशेस के पकड़ने में दी जाएंगी तो जो भी बेचेगा उसको थोड़ा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज रहेगा। तो ये एक पॉइंट है ध्यान में रखना है। दूसरा जो एरिया है वो अभी हाल में ही जो एक मिनिमम ग्लोबल मिनिमम टैक्सेशन की बात की गई है, इस पर भी हमने पहले कई बार डिस्कस किया, इस पर भी इस बार के मेंस में प्रश्न बन सकता है। जैसे मान लो ए बी और सी है तो ये ये तीन है, तो ए और बी बात किया जाए तो एक कंपनी सी है और वो ए और बी इसकी सब कंपनीज हैं। सब कंपनीज एक मान लो एक इंडिया में है और एक जो है वो एक आपकी मॉरिशस में है। अब क्या है, इंडिया का सारा जो भी इकोनॉमिक स्पेस है उसका यूज़ करके एक कंपनी ने काफ़ी काफ़ी सारा प्रॉफिट जो है वो जनरेट किया, पेरेंट कंपनी आपकी सी है। तो अब क्या होगा कि ये जो कंपनी है ये अपने प्रॉफिट को यहाँ शिफ्ट कर देगी, क्योंकि इंडिया के टैक्सेशन लॉस के अकॉर्डिंग उसको ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो इससे क्या है कि इंडिया को काफ़ी नुकसान होगा, क्योंकि सारा का सारा बेनिफिट तो इंडिया के इकोनॉमिक स्पेस का इस्तेमाल करके उठा लिया गया। अब जब टैक्स पे करने की बात की गई तो प्रॉफिट को इधर शिफ्ट करके इनकम कम दिखा दी, क्योंकि कंपनी तो एक ही है, प्रॉफिट इधर शिफ्ट करो चाहे उधर शिफ्ट करो। तो ये सब देखते हुए ग्लोबल मिनिमम टैक्स कि इतना मिनिमम टैक्स आपको पे करना है, और ख़ासतौर से जो डिजिटल कंपनीज हैं उनको उन पर इम्पोज करने की बात की गई। उसके बाद और भी कई सारे एस्पेक्ट है, खासतौर से जैसे जो investing countries have been investing, they are negotiating capital to facilitate the expansion of e commerce e commerce commerce firm. तो लगातार जैसे ई कॉमर्स है, अब ई कॉमर्स जैसे अमेजन है, अमेजन इंडिया में भी करेगा, अमेजन और भी देश में रहेगा। अब वहाँ से डेटा जो जनरेट कंज्यूमर का होगा उसको कहाँ ट्रांसफ़र करना चाहिए, इंडिया में स्टोर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो जो डेटा उस डेटा का इस्तेमाल और भी चीज़ों के लिए किया जा सकता है। तो ये ई कॉमर्स जो फैसिलिटीज़ है, इनका जो एक्सपेंशन है, उससे भी बहुत तरीके के चैलेंजेस आपके कंटिन्यूसली आ रहे हैं। तो उसको भी जैसे free flow of data across international boundaries, ये सब जो इश्यूज़ हैं इस पर भी आपकी जो है कंटिन्यूसली बात होगी। उसके बाद दोहा मिनिस्ट्रियल डिक्लेरेशन की बात किया जाए तो यहाँ पे प्रोग्राम ऑन इन्वेस्टमेंट और developing countries were oppose to its continuation because discussion were expanding the rights of the foreign investor. अब यहाँ पे जैसे दोहा मिनिस्ट्रियल डिक्लेरेशन के अकॉर्डिंग भी जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उन्होंने भी अपने कई पॉइंट्स रखे थे related with the investment investment क्योंकि जब इन्वेस्टमेंट किया जाता है, कोई इन्वेस्टमेंट करता है तो सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ फॉरेन जो इन्वेस्टर आ रहा है उसके राइट्स का भी सिर्फ ध्यान रखा जाए, कि सिर्फ उसी के राइट्स पर ही फोकस किया जाए। ये भी इंश्योर करना जरूरी होता है कि ये जो फॉरेन इन्वेस्टर है इसके इन्वेस्टमेंट से अगर कोई भी जो कंट्री है जहां वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है उस पर इम्पैक्ट पड़ता है, तो डेवलपिंग कंट्रीज़ का अगर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है तो डेवलपिंग कंट्रीज़ के पास भी सर्टेन राइट्स होने चाहिए, सिर्फ फॉरेन इन्वेस्टर के ही राइट नहीं होना चाहिए। तो इस पर भी बातचीत होना आपका जरूरी है। नेक्स्ट टॉपिक है, अगर आप सेशन लाइव देख रहे हैं तो लाइक बटन जरूर से प्रेस करें, और आंसर राइटिंग सेशन कंटिन्यूसली चल रहा है तो मंडे टू फ्राइडे आपका रहेगा। कल भी हमारा जो सेशन आंसर राइटिंग का था तो उसमें मैंने आपसे ये बताया था कि किन किन सोर्सेज को आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आंसर को एनरिच करने के लिए, तो वो आपको ध्यान में रखना है। और वो ऑलरेडी 11 बजे होता है मंडे टू फ्राइडे, तो ऑलरेडी वो सेशन आपका अपलोडेड है आंसर राइटिंग से रिलेटेड। अब देखो, क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा इशू है। क्लाइमेट चेंज लगातार देखने को मिल रहा है, ख़ास तौर से ये अर्थ की बात किया जाए तो अर्थ में अर्थ में भी कई सारे जो चेंजेस और जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो आपको देखने को मिल रहे हैं।
ख़ास तौर से अगर देखा जाए तो अर्थ का जो ट्रांसफॉर्मेशन है, अर्थ में, और जैसे टेम्परेचर हो गया, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जो समुद्र है, समुद्र का ओशियन टेम्परेचर की बात किया जाए उस पर बदलाव देख रहे हैं, हीट वेव्स देखने को मिल रही है, ग्लेशियर की मेल्टिंग देखने को मिल रही है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पढ़ते रहते हैं। ये एक बहुत नया कंसेप्ट है दैट इज़ रिलेटेड विथ कि हमारा खुद का क्लाइमेट लॉ होना चाहिए। तो ये बहुत अच्छा एक डायमेंशन है इसमें। तो लॉ, जैसे आप लॉ और ये सब चीज़ें आप पॉलिटी के कंटेक्स्ट में कंसिडर करते हैं, और क्लाइमेट चेंज आपका जीएस पेपर जीएस पेपर थ्री के अंदर आपका आता है, तो दोनों को लिंक करके बहुत अल्टीमेट टॉपिक आपका फ्रेम हो जाता है। The right time for India to have its own climate law, India को खुद का एक क्लाइमेट लॉ होना चाहिए। तो ये अल्टीमेट editorial है, इसको ध्यान से समझना है और इसको आप नोट कर सकते हैं, इस पर प्रश्न जो है वो आपका बन सकता है। तो एक तो ये याद रखना, पंचमित्र सॉल्यूशन, पंचामृत पंचामृत सॉल्यूशन, not Panchamitra, पंचामृत सॉल्यूशन। तो पंचामृत सॉल्यूशन जो कि ग्लासगो में इंडिया ने सामने रखा था, इसमें जैसे फॉसिल फ्यूल पे जो डिपेंडेंसी है वो रिड्यूस करना है, कार्बन इंटेंसिटी की बात किया जाए तो जो कार्बन एमिशन है उसको रिड्यूस करना है, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ हमें प्रोसीड आपका करना है। ये सब जो पॉइंट्स हैं हाईलाइट आपके किए किए गए हैं। और जो भी targets for for example Paris agreement के अंदर रखे गए थे, intended nationally determined contribution I N D Cs, उनको उनको अचीव करने के लिए सर्टेन रूल्स सेट करना, जो कि ग्लासगो स्कॉटलैंड में लोकेटेड है आपका। तो जो ग्लासगो मीट अभी कॉप ट्वेंटी सिक्स की हुई है, तो उसके लिए जो रूल्स हैं वो आपके बनाए जाए या बनाए गए। उसके बाद वर्ल्ड रिकवर्स फ्रॉम बायोलॉजिकल और environmental stresses of COVID one nine pandemic, natural disasters, climate change has also become personal. तो यहाँ पे uh, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है कि फॉर एग्जांपल जो uh, विश्व है कई प्रकार के जो एनवायरमेंटल स्ट्रेस या एनवायरमेंटल डैमेजेस जो उसने फेस किया है, चाहे वो नेचुरल डिज़ास्टर के कंटेक्स्ट में हो, चाहे इस पैंडमिक की वजह से जो डैमेज है वो फेस किया हो, तो उसके लिए भी कई स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। इंडिया ने भी बार बार हाईलाइट किया है डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए कि आप लगभग डॉलर हंड्रेड बिलियन ईयर पर पर ईयर आपको प्रोवाइड करना चाहिए, खासतौर से डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए ये पॉइंट आपका हाईलाइट किया गया है। और यहाँ पे जैसे ये पैसा टेक्नोलॉजिकल टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए, एडाप्टेशन के लिए, मिटिगेशन के लिए, इन सब चीज़ों के लिए पैसा प्रोवाइड किया जाए। और जो क्योंकि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्लाइमेट चेंज के प्रति डेवलप्ड देशों की वो ज़्यादा अधिक है, तो आ, हमेशा ये पॉइंट याद रखना है कि C B D R C B D R R C common but differentiated responsibility with respective capabilities. Responsibility तो हमारी भी है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी जो डेवलप्ड कंट्रीज़ की है वो ज़्यादा अधिक है। तो क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी ज़्यादा अधिक है, इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखोगे तो ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जितने भी क्लाइमेट चेंज के लिए फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है उसमें डेवलप्ड कंट्री कंट्रीज़ का जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत हायर है, तो इस कंटेक्स्ट में उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हायर होगी और फाइनेंशियल वे में भी for adaptation, mitigation, technology transfer की बात किया जाए तो वो डेवलप्ड कंट्रीज़ को इंश्योर करना चाहिए। तो इंडिया ने भी इस चीज़ को कहा कि लगभग इतना पैसा ईयर एज अ सपोर्ट करना चाहिए। सो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जैसे इंडिया के कंटेक्स्ट में है कि पहली चीज़ तो ये है कि जब हम हमारे देश की बात करते हैं कि क्लाइमेट चेंज में जैसे पंचामृत सॉल्यूशन की हम बात करते हैं, और ये जो क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज को डील करने के लिए आपके डिफरेंट डिफरेंट आस्पेक्ट हैं। जैसे इस क्लाइमेट के अंदर आपके पास वाटर भी है, आपके पास एयर भी है, उसके बाद आपके पास फॉरेस्ट भी है, आपके पास एनवायरनमेंट एज अ होल भी है, आपके पास जो है वेटलैंड्स भी हैं, और आपके पास मैनग्रोव्स भी हैं, और आपके पास वहाँ जो लोग रहते हैं मतलब ट्राइबल है वो भी है। तो बहुत सारे डिफरेंट डायमेंशंस हैं। तो अब सब के लिए डिफरेंट लॉ है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986, air prevention control of pollution act है 1981, ये 1981 का नॉर्म्स है। यहाँ पे आपका जैसे वाटर से रिलेटेड है वो 1974 का लॉ है। But climate is not exactly water और एयर, मतलब आप सिर्फ वाटर से रिलेटेड, एयर से रिलेटेड ही लॉज आपने फॉर्मुलेट कर दिए, तो यही सिर्फ वी कैन से क्लाइमेट नहीं है। तो बहुत सारे जो दूसरे फैक्टर्स भी हैं उन दूसरे फैक्टर्स को कंसीडर करना जरूरी है। तो क्लाइमेट के लिए बहुत सारे, अभी फॉर एग्जांपल अगर कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है या कई ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से क्लाइमेट इंपैक्ट हो सकता है, ये क्लाइमेट को अगेन थोड़ा उस रीजन के क्लाइमेट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स लेने चाहिए। सो फॉर that purpose हमें एक होलिस्टिक लॉ की ज़रूरत है। एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट की बात किया जाए, ये भी आ, मतलब इनएडुकेट है। अगर कोई वायलेशन करता है जिसकी वजह से क्लाइमेट पर अफेक्ट पड़ता है तो ये भी बहुत ज़्यादा अफेक्टिव नहीं है। फॉर एग्जांपल क्लॉज 24 जो है इस एक्ट का, अफेक्ट ऑफ अदर लॉज, इसके अकॉर्डिंग ये है कि अगर आ, जो ऑफेंस कैरी आउट किया जाता है अंडर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट या किसी दूसरे लॉ के, इसके विद इन दूसरे लॉ में, तो person will be punished under the other law, for example code of criminal procedure. तो ये जो सीआरपीसी के तहत उसको पनिशमेंट आपका किया जाएगा। तो ये साफ साफ लॉ कह रहा है कि अगर कोई ऐसा ऑफेंस करता है अंडर ईपीए और एनी अदर लॉ, तो यहाँ पे क्या है, जो पर्सन है that person will be punished under any other law, दूसरे लॉ के तहत ही वो पनिश होगा। मतलब ईपीए के अंदर ये मेंशन नहीं है कि किस तरीके से उस पर्सन को पनिशमेंट आपका किया जाए। तो ये क्या है, जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन लॉ है उसको सबॉर्डिनेट कर देता है, दूसरे लॉस के नीचे इसको लेकर आ जाता है। तो ये क्या है कि क्लाइमेट एक बहुत बड़ा फैक्टर है और उसको प्रोटेक्शन के लिए जो लॉ है वो सबॉर्डिनेट स्टेज में है, मतलब वो एक मेन लॉ आपका नहीं है, खासतौर से अगर पनिशमेंट से रिलेटेड बात किया जाए। उसके बाद there is need to integrate climate action, adaptation और मिटिगेशन दोनों को साथ लेकर चलना, ये भी हमें प्रयास करना है। तो इसके लिए भी जो स्टेप्स पॉलिसी लेवल पे है वो प्रयास करना। एडाप्टेशन मिटिगेशन का मतलब क्या होता है, जैसे कि कार्बन एमिशन को रिड्यूस करना है, तो ये मिटिगेशन हो गया कि हम ऐसी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे कि कम कार्बन एमिशन हो, तो ये क्या है, इट्स अ मिटिगेशन, हम इसको we can call it as a mitigation. लेकिन सपोज करो एडाप्टेशन का मतलब है क्लाइमेट चेंज, जैसे अगर साइक्लोन आता है तो साइक्लोन से बचने के लिए हमने कई प्रयास, कई सारे कदम उठाए, तो वो क्या है, वो एडाप्टेशन हो गया। तो ये दोनों को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, मिटिगेशन की तरफ भी we need to proceed and we also need to think on adaptation aspect. Comprehensive climate action is not just technological but also nature based. तो यहाँ पे दोनों चीज़ों पर फोकस करना, टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन की तरफ भी प्रोसीड करना, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कार्बन एमिशन को रिड्यूस करना, या फिर दूसरा नेचर बेस्ड मतलब इकोसिस्टम को रिस्टोर करना, प्रोटेक्ट करना, और जो नेचुरल हैजार्ड्स हैं उनको रिड्यूस करने के लिए प्रयास करना, कार्बन सिंक्स जैसे फॉरेस्टेशन करना, एफॉरेस्टेशन करना, तो कार्बन सिंक या कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन आपका इंक्रीज होगा, तो इस पर भी प्रयास करना। तो we have to integrate adaptation and mitigation at the same point of time, technological और नेचर बेस्ड सॉल्यूशन की तरफ भी हमें प्रोसीड करना पड़ेगा। तो इंडिया की जो सिचुएशन है अभी यूनिक भी है, climate action can not come by furthering sharpening divide. तो यहाँ पे ये भी हमें ध्यान में जो है वो रखना है कि जैसे बहुत सारे ऐसे टारगेट्स हैं, फॉर एग्जांपल हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, 500 गीगावाट बाय 2020 30 2030 goal for renewable energy, solar, wind power, इन सब तक हम रीच कर सकते हैं। तो अगर ये हम करते हैं तो इसमें क्या है, ये भी पॉसिबिलिटी कि अगर आप इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा renewable energy, solar, wind energy produce आप करेंगे तो किसी जगह पे आपको सोलर पैनल सेट करने पड़ेंगे, फिर उनको स्टोरेज, फिर उनके लिए ट्रांसमिशन के लिए लाइंस क्रिएट करनी पड़ेंगी, मतलब ट्रांसमिशन लाइंस बनानी पड़ेंगी, ये सब चीज़ें होंगी। तो ये सब क्या है कि जो हैबिटेट है, खास तौर से जैसे बर्ड्स हैं, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, वो क्या है, बड़ी बड़ी उनकी उनके नंबर क्यों रिड्यूस हो रहे हैं कि जो ये ट्रांसमिशन लाइंस हैं ये बहुत हैवी बर्ड्स होती हैं, बहुत तेज़ी से जाती हैं, और ये जो तारे हैं बड़ी बड़ी उनसे टकरा के इनकी बहुत ज़्यादा मर रही हैं। तो इसमें कई प्रयास भी किए गए थे कि हम ऐसा कुछ कदम उठाएँ कि ऐसे टकरा के ना मरे। तो यहाँ पर क्या है कि बहुत से फैक्टर्स हैं, जैसे अगर आप प्रॉपरली या तुरंत रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ स्विच तुरंत नहीं कर सकते हो, अभी आपको क्या है अल्टरनेटिव जब तक जनरेट नहीं होता है, अगर अल्टरनेटिव जनरेट नहीं होता तब तक हम आ, हमें वी कैन से थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना आ, पड़ेगा। अदरवाइज व्हाट विल हैपन कि अगर हम तुरंत से रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ स्विच कर जाएंगे तो जो एनर्जी पॉवर्टी है वो लोगों को फेस करना पड़ेगा, मतलब खासतौर से ऐसे लोग जो रिसोर्सेज को अफोर्ड नहीं कर सकते। अभी सभी लोग अपने घर में बड़े बड़े सोलर पैनल तो लगवा नहीं सकते हैं, तो अब एनर्जी पॉवर्टी मतलब किसी घर में लाइट नहीं लाइट नहीं है तो वो न, दूसरी जो टेक्नोलॉजिकल सुविधाएं हैं उससे वो डिप्राइव्ड होगा और फिर उसका ग्रोथ डेवलपमेंट अफेक्ट होगा और सोसाइटी में बहुत पीछे रह जाएगा। तो ये बहुत ज़रूरी है। अब देखो आज के समय में जो सोसाइटी है, सोसाइटी में जैसे पहले जो डिस्क्रिमिनेशन का बेसिस था उसके पीछे सोशियोलॉजिकल फैक्टर्स थे, अब आगे चल के जो डिस्क्रिमिनेशन, कौन आगे जाएगा कौन पीछे जाएगा, उसमें सोशियोलॉजिकल फैक्टर से ज़्यादा ये फैक्टर ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होगा जो कि टेक्नोलॉजी कौन कितना एक्सेस कर पाता है।
है ना। टेक्नोलॉजी, अब वो टेक्नोलॉजी बहुत अफोर्डेबल है, वो बहुत सारे लेवल पे हो सकता है, हेल्थ, एजुकेशन, कोई भी आप कंसिडर कर सकते हो, डिजिटल डिवाइड, कुछ भी आप कंसिडर कर सकते हो। अब उस टेक्नोलॉजी को कौन एक्सेस कर सकता है, उसकी अफोर्डेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी डिटरमाइन करेगा इंक्लूसिवनेस को। अफोर्डेबिलिटी और जो एक्सेसिबिलिटी है that will determine its inclusive, inclusiveness. ये, ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है कि मतलब सब तक रीच करे, उसके लिए क्या है, एक्सेसिबिलिटी अफोर्डेबिलिटी को इंप्रूव करना पड़ेगा। अदरवाइज what will happen कि जो डिवाइड होगा विद इन सोसाइटी, कि कौन आगे बढ़ गया, कौन पीछे बढ़ गया, कौन पीछे रह गया, ये सब डिपेंड इस पर आपका काफ़ी हद तक आ, करे, आ, करेगा। दूसरा कि ये जो क्लाइमेट लॉ है इसमें दो एस्पेक्ट्स को इंक्लूड करना है। पहला कि एक इंस्टीट्यूशन क्रिएट करना जो कि जो भी एक्शन प्लान है उसको मॉनिटर कर सके, और एक कमीशन बनाना, कमीशन ऑन क्लाइमेट चेंज भी सेट किया जा सकता है जो कि डायरेक्शन इशू कर सकता है, इंप्लीमेंटेशन को देख सकता है, नहीं हो सकता तो आ, मतलब नहीं हो रहा है तो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए एक्शन ले सकता है। फिर दूसरा ये भी है कि जो भी फुटप्रिंट्स है, कार्बन फुटप्रिंट्स, मतलब कि कोई भी प्रोडक्ट है उसके पूरा जो आपका साइकिल है उसमें वो कितना कार्बन जनरेट करता है, उसको ट्रेस करना बहुत आपका ज़रूरी है कि यहाँ पे अगर उस प्रोडक्ट की वजह से हायर कार्बन फुटप्रिंट मतलब जो जनरेट हो रहे हैं तो उसके एफिशिएंसी को कैसे इंप्रूव करना चाहिए, तो उसको मॉनिटर करने के लिए भी कई एजेंसीज हैं, जैसे ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी है, बट एनर्जी एफिशिएंसी आपकी खास तौर से जैसे आ, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है उसकी एफिशिएंसी को देखना कि फोर स्टार है, फाइव स्टार है, ऐसे बहुत सारे डिफरेंट प्रोडक्ट्स पर भी ये ऐसे ऐसी एजेंसीज लेकर आने की आ, जो है वो ज़रूरी है। उसके बाद we need a system of liability and accountability, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये। देखो system of liability and accountability भी हमें लेकर आना पड़ेगा। जैसे इसमें एक एग्जाम्पल भी आप देख सकते हो कि उत्तराखंड के अंदर है, उत्तराखंड में कोई डिजास्टर बड़ा आ गया। अब अगर कोई बड़ा डिजास्टर आता है, सपोज करो if there is a bigger disaster, अगर कोई बड़ा डिजास्टर अगर आपका आता है, सो वो जो डिजास्टर है उस डिजास्टर की वजह से लोगों का जो डैमेज होना, डैम बनाया गया, उस डैम में पानी बहुत अधिक आया और आने से वो गेट उन्होंने ओपन कर दिया, आसपास के जितने लोग हैं वो बहुत अफेक्ट हो गए। और ये क्या है कि जो कंपनी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है उसको लाइबल करना इस चीज़ के लिए कि डैम मैनेजमेंट के लिए आपको कार्य करना है, इस तरीके की अगर सिचुएशन आती, क्योंकि इन्होंने तो पानी छोड़ दिया और आसपास के जितने लोग हैं उनका पूरा लाइवलीहुड, उनका खेत और पूरा सब कुछ चला गया पानी में ही। तो ये जो डिजास्टर है, डिजास्टर के प्रति कोई भी जो एजेंसीज है उनको अकाउंटेबल करना, लाइबिलिटी इंश्योर करना, ये भी देखने की जरूरत है। उसके बाद ये जो national climate change action plan है, खास तौर से जो नेशनल क्लाइमेट चेंज प्लान्स हैं उनकी जो गाइडलाइंस हैं उनको सही से आपका इंप्लीमेंट करना। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल 2016 ने भी इसी बात पर हाईलाइट किया था कि 2013 में जो पौड़ी उत्तराखंड में जो डैमेज हुआ था because of the flood occurred in 2013, तो श्रीनगर जो डैम है ओपन कर दिया गया था और उससे फिर काफ़ी लोग आपकी मतलब कई लोग की फील्ड ऑफ प्रॉपर्टी डैमेज हुई थी, तो उसमें यहाँ पे ख़ास तौर से ये फैक्टर रिलेटेड था with the management of management of the dam, और इसे कंसीडर भी किया गया था act of God, but court ने मतलब जो ट्रिब्यूनल है उसने उसने इसे एक्ट ऑफ गॉड कंसीडर नहीं किया आ, किया और फिर उस कंपनी को कहा कि आपको इतना डैमेज पे करना है। तो इस प्रकार की ये देखना है कि जैसे अगर कोई किस, किसी प्रोजेक्ट को बना रहा है तो ये क्या है, उसको ये ध्यान में रखना है कि उस प्रोजेक्ट के बनाते वक्त जो डैमेज है वहाँ की टोपोग्राफी, वहाँ के क्लाइमेट पे वो नहीं होना चाहिए। उसकी वजह से अगर कोई भी ऐसा डिजास्टर आता है तो उसके लिए उस कंपनी को लायबल करना, अकाउंटेबल करना, ये इंश्योर करना जरूरी आपका हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, next is about the virus. तो this this is related with the virus. अगर आप सेशन लाइव देख रहे हो तो आप जरूर से लाइक बटन प्रेस करें। It will hardly take less than one second भी नहीं आपको लगेगा, बटन प्रेस करना है, ठीक है। सो ये देखते हैं, ये टॉपिक है आपका जीका वायरस, ठीक है। तो thirty more test positive for Zika virus in Kanpur. तो ये आपको बस इतना याद रखना है, जीका वायरस के बारे में कुछ फैक्ट्स आपको ध्यान में रखना है। पहली चीज़ तो याद रखना है कि मॉस्किटो बॉर्न इलनेस है, मॉस्किटो की वजह से होता है, एडीज मॉस्किटो है उसकी वजह से होता है। सेम एडीज मॉस्किटो आपका डेंगू और चिकनगुनिया के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। तो ये डेंगू और जो चिकनगुनिया वायरस है यही मॉस्किटो स्प्रेड करता है, जीका वायरस को भी यही स्प्रेड करता है। ये फैक्ट प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंस पे कोई मेन्स का प्रश्न आपका नहीं आएगा, तो ये टॉपिक आपको प्रीलिम्स वाले रजिस्टर के अंदर आपको नोट करना चाहिए। और Aedes is most effective during the day. Malaria की बात किया जाए, मलेरिया कैरिंग कैरिंग जो मॉस्किटोज एडीज है ये ज़्यादातर most active during the day. यहाँ पे कई सारी चीज़ें का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब अनलाइक मलेरिया कैरिंग मॉस्किटो, जो जो मलेरिया कैरिंग मॉस्किटो जो एडीज़ है ये ज़्यादातर आपका डे के समय आपका एक्टिव रहता है। और इसका जैसे मॉस्किटो नेट है इतना ज़्यादा आपका इफेक्टिव नहीं है, डे के टाइम पे आप मॉस्किटो लगा के नेट लगा के तो कैसे घूमोगे। और ये आउटडोर एनवायरनमेंट में भी सर्वाइव करता है, इंडोर में भी करता है। ये जो एडीज़ है they can transmit Zika. The main one are Aedes albopictus, Asian tiger mosquito भी इसे कहते हैं, और एडीज़ एगिपिटी इसे येलो फीवर मॉस्किटो भी कहते हैं। तो ये फैक्ट भी थोड़ा सा याद रखना है, इस टाइप के प्रश्न थोड़ा सा बन सकते हैं, चांसेस आपके रहते हैं। तो एडीज़ एल्गो एल्बोपिक्टस इसे एशियन टाइगर मॉस्किटो बोलते हैं, और एडीज़ एगिपिटी जिसे येलो फीवर मॉस्किटो हम बोलते हैं। तो ये पहली बार आइडेंटिफाई किया गया था युगांडा में 1947 के अंदर। 2016 के अंदर मेजर आउटब्रेक ब्राज़ील में भी आपको देखने को मिला था। इसके सिम्टम्स होते हैं वो आपको ध्यान में नहीं रखना, मतलब थोड़ा सा पता होना चाहिए क्योंकि कई बार स्टेटमेंट बेस्ड प्रश्न बन जाते हैं। तो जो प्रेग्नेंट वुमेन है, अगर ये virus, if a pregnant women catches the virus, तो ये जो अनबॉर्न चाइल्ड है उस पर भी काफ़ी आपका अफेक्ट हो सकता है, जो ग्रोथ है वो अफेक्ट हो सकता है, जो सर है होता है उसकी साइज़ इंक्रीज हो जाती है। तो ये सब प्रॉब्लम्स देखने को आपके मिलते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, in poll bound Uttarakhand PM hails India Rishi tradition. तो ये थोड़ा आप रीड कर लेना कि ऋषि ट्रेडिशन क्या होता है, ठीक है, इसको रीड करना। और एक जो शंकराचार्य हैं, आदि शंकरा शंकराचार्य जो हैं, उनके बारे में भी थोड़ा रीड कर लेना, थोड़ा रीड कर लेना, ये आपको खुद को क्यूरियोसिटी रहना चाहिए इसके बारे में। मतलब, मतलब मान लो कोई क्वेश्चन ऐसा मेंस के अंदर ही फ्रेम हो जाए तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। एक टॉपिक और थोड़ा आप देखना एसे राइटिंग के लिए, जो रिलीजन, जो रिलीजियस टूरिस्ट टूरिज़्म है इंडिया के अंदर, ये जो टूरिज़्म है, देखो इकोनॉमी की कंटेक्स्ट में अगर आप देखोगे तो ये सब, जैसे अब मान लो ये एक बना दिया गया स्थल बना दिया गया, अब लोग बहुत सारे जाएंगे देखेंगे इसको, ठीक है, तो आसपास की इकोनॉमी है उसके लिए भी बेनिफिशियल आपका रहेगा। ऐसे बहुत सारे रिलीजियस प्लेसेस होते हैं, कई जगहों में फेमस चर्च हैं, कई जगहों में फेमस मॉस्क हैं, कई जगहों में फेमस टेम्पल्स हैं, कई जगहों में फेमस इस तरीके की धार्मिक स्थल जिसे आप कहते हैं वो हैं, तो उनको लोग देखने जाएंगे। तो ये कि जो ये जो टूरिज़्म है, रिलीजन बेस्ड टूरिज़्म है, तो इसका इम्पैक्ट पर आप थोड़ा सा ज़रूर से सोचो। कई कई डायमेंशन उसके आप सोच सकते हो कि इसका इम्पैक्ट इकोनॉमी पर क्या पड़ता है, लोगों पर क्या पड़ता है, रूरल इकोनॉमी पर क्या पड़ सकता है, ये सब चीज़ें आप ज़रूर से थोड़ा सा मतलब इस पर आप सोच सकते हैं। क्वेश्चन देख लो, to achieve Panchamrit solution India need to have its own climate laws, ठीक है, तो ये आपका टेन मार्क्स का क्वेश्चन है वन फिफ्टी वर्ड्स में, इसको आप लिख सकते हैं। आंसर राइटिंग सेशन आपका मंडे को होगा ग्यारह बजे, मंडे टू फ्राइडे आपका है, और कल ऑलरेडी हो चुका है। तो आ, तीन क्वेश्चंस थे और वो मैंने आपसे डिस्कस किए, साथ में I have also discussed कि आप अपने आंसर को एनरिच कैसे कर सकते हो। तो उसमें मैंने आपको सोर्सेज बताए थे कि किन किन सोर्सेज को आपको फॉलो करना चाहिए, तो ये ध्यान में रखना है। सो आज के लिए इतना ही। I hope ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। लाइक बटन आप जरूर से प्रेस करें। Unacademy से जुड़ने के लिए you can use the code that is S P L I V. Thank you everyone and let's get.